तो हेलो गाइस, फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारा चैनल Stock Market Adda में। तो दोस्तों बात करने वाले हैं जेट एयरवेज इंडिया लिमिटेड के बारे में। कंपनी एक स्मॉल कैप कंपनी है और रिस्क यहाँ पर दोस्तों जरूर से है। सिक्सटी फाइव रुपीज़ में मिल रहा है। क्या इस शेयर को खरीदना चाहिए, क्या इसका फंडामेंटल है, पूरा डिटेल्स में हम लोग चर्चा करेंगे। आपको रिक्वेस्ट है वीडियो को लास्ट तक देखिए। चैनल पर नहीं हो तो बिल्कुल फ्री में चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ऐसे ही एनालिसिस वीडियो आपको पर डे देखने के लिए मिल जाएगा। तो दोस्तों ये देखिए सिक्सटी फाइव रुपीज़ में मिल रहा है। आज की डेट में लोअर सर्किट कंपनी लगाया है। फाइव डे में कंपनी लोअर सर्किट लगाया है। वन मंथ में थर्टी परसेंट की डाउनफॉल दिया है। छह महीने में फोर्टी सेवन परसेंट की डाउनफॉल दिया है। फाइव ईयर की चार्ट पैटर्न देखा तो देखिए नब्बे परसेंट की डाउनफॉल में मिल रहा है। कंपनी कोविड के टाइम में तेईस रुपये में मिल रहा था और थोड़ा यहाँ पर ऊपर गया था। आप देखोगे तो एक सौ इकसठ रुपये में ये शेयर मिल रहा था, लेकिन अभी देखिए सिक्सटी फाइव में मिल रहा है। कंपनी ओवरऑल डाउनफॉल दिया है। मैक्सिमम देखोगे तो नाइन्टी फोर परसेंट गिर चुका है। कंपनी दो हज़ार पाँच में लिस्टिंग हुआ था बारह सौ तीस करके। जो लोग बारह सौ तीस में खरीदे होंगे उनका पैसा पूरा खत्म हो चुका है, ठीक है, पोर्टफोलियो पूरा जीरो हो चुका है, रेड। तो क्या इस शेयर को हम लोग अभी खरीदना चाहिए, अभी का फंडामेंटल कैसा है, क्योंकि फंडामेंटल खराब हुआ है इसी की वजह से शेयर नीचे मिल रहा है। तो क्या इसको उठाना चाहिए, क्या इसको इग्नोर करना चाहिए, पूरा डिटेल्स में बात करेंगे। वीडियो के साथ बने रहिए। चैनल पर नहीं हो तो बिल्कुल फ्री में चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बीएसई एनएसई दोनों में लिस्टिंग है। भाई देखिए बारह सौ रुपये का शेयर, शेयर का प्राइस अभी तो सिक्सटी सिक्स हो चुका है, लेकिन मार्केट कैप भी पूरा खत्म हो चुका है। सिर्फ सात सौ चौवालीस करोड़ का मार्केट कैप रखा है। स्टॉक भी नेगेटिव, R O C R O negative और दोस्तों बुक वैल्यू नेगेटिव, रिजर्व नहीं है, नेटवर्थ नहीं है, अर्निंग पर शेयर भी नहीं है। कंपनी के पास दोस्तों पूरा कुछ भी अभी नहीं है। ओनली कंपनी के पास थोड़ा एसेट पड़ा है और कंपनी फिर भी अभी प्रॉफिट में चल रहा है, सो रहा है और फ्री कैश रखा है। यानी कंपनी हम लोग को पूरा नेगेटिव नजर आ रहा है। नीचे जाएंगे देखेंगे एयर ट्रांसपोर्ट सर्विस में काम करता है और ये तीन नंबर पर आता है स्पाइस जेट से भी नीचे। आप देखोगे खर्चा ज़्यादा हो रहा है, कारोबार कम हो रहा है, operator profit down, net profit down. Year wise देखेंगे कारोबार खराब हुआ है, प्रॉफिट चेक करेंगे प्रॉफिट में लॉस हो रहा है, वो भी बड़ा बड़ा लॉस, आगे थोड़ा कम लॉस हो रहा था अभी ज़्यादा लॉस हो रहा है। उसके अलावा earning per share negative, dividend नहीं देता है, sale growth minus, profit growth minus, C A G R minus, return on equity minus. और दोस्तों आप देखोगे एसेट, एसेट में दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा ग्रोथ हुआ है। अगर आप लोग कर्जा देखोगे कर्जा यहाँ पर भी बढ़ चुका है। अगर एसेट देखोगे एसेट में दोस्तों पॉजिटिव है। होल्डिंग यहाँ पर प्रमोटर पच्चीस परसेंट, एफ आई वाले जीरो पॉइंट जीरो वन, ठीक है, उसके अलावा zero point two one sorry D I वाले अट्ठाईस परसेंट, पब्लिक यहाँ पर छियालीस परसेंट, यानी ज़्यादातर माल यहाँ पर रखा है कौन, पब्लिक, रिटेल इन्वेस्टर। मेरे जितने व्यूअर हैं मैं उनसे यही सजेशन करूंगा, बहुत ही स्मॉल अमाउंट से काम करना है, ठीक है, ऊपर जा सकता है, ठीक है, अगर आप स्मॉल अमाउंट से काम करोगे। ये नीचे भी बहुत ही तेजी से गिरता है, इसीलिए हज़ार दो हज़ार लगाकर छोड़ दो लॉन्ग टर्म के लिए, एक अच्छा रिटर्न एक कंपनी दे सकता है, ठीक है। तो होप करता हूँ इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आएगी। पसंद आएगी दोस्तों प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं कोई नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।